Hello everyone, welcome back to my Priyanka Yadav blogger channel में। तो आप सभी को बता दूं, इस चैनल पर हमेशा हमेशा फनी वीडियोस और ब्लॉगिंग से रिलेटेड वीडियो मिलती थी। तो आजकल आप सबको वीडियो जो मिल रही है वो मिल रही है हेल्थ से रिलेटेड, मोटापा को कम करने से रिलेटेड। वो इसलिए मिल रही है कि मैंने खुद का अपना वेट लॉस किया है, बहुत ओवरवेट हो चुकी थी। तो मैं चाहती हूँ मेरे फ्रेंड्स भी इस चीज़ का फ़ायदा उठाएं। जो मेरा एक्सपीरियंस है वेट लॉस करने का, जो मेरी ये जर्नी थी वेट लॉस करने की, वो मैं आप सभी को शेयर करना चाहती हूँ। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं ये वीडियो देखने के, वो मेरी वीडियो ज़रूर देखेंगे, ये बेनिफिशियल वीडियो है। तो फ्रेंड्स, इस जो लोग थक चुके हैं वेट लॉस करते करते, किसी किसी ने घंटों पसीना बहाया लेकिन वेट लॉस नहीं कर पाए, किसी किसी ने सुबह शाम भूखे रहने की कोशिश की फिर भी वेट लॉस नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स, एक ऐसी अमेजिंग डाइट प्लान आपको बताने वाली हूँ जिसमें आपका वेट लॉस बहुत जल्दी से होगा। जिनका मोटा मोटा पेट है, बिल्कुल चर्बी चढ़ चुकी है, उनका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये सब बता रही हूँ मैं आप सभी को इसलिए कि मैं मैं चाहती हूँ जो मैंने एक्सपीरियंस किया है मैं आप सभी को शेयर करूँ, जिससे आप सभी को फ़ायदा मिले। तो फ्रेंड, बिना देरी करते हुए मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करने जा रही हूँ, तो बने रहें आप लास्ट तक। जिन लोगों को वेट ओवर बढ़ चुका है, चाहते हैं वो वेट लॉस करना लेकिन नहीं हो पा रहा, किसी भी तरह नहीं हो पा रहा, तो सबसे पहले आप सभी को क्या करना है, सुबह सुबह बिस्तर से जैसे ही कदम नीचे रखते हैं वैसे ही आप सभी को एक ग्लास पानी, गुनगुना पानी ले लें तो बहुत अच्छा है। अगर नहीं ले सकते तो नॉर्मल वाटर ले लें। एक बार फ्रेशनअप हो, आधा घंटा तक कुछ भी खाएं पिए नहीं, आधे घंटे तक आप वर्कआउट कर सकते हैं। जितना ज़्यादा कर सकते हैं अच्छी बात है, बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ आधे घंटे वर्कआउट करना है आपको। एक्सरसाइज कर लीजिए, कोई सी सूर्य नमस्कार कर लीजिए, प्राणायाम कर लीजिए, रस्सी कूद लीजिए, आपको जो ठीक लगे वो कर लें। उसके बाद आधा घंटे के बाद आपको करना है कोई नाश्ता लेना है, हेल्दी नाश्ता। तो हेल्दी नाश्ते में आपको protein rich diet लेनी है। प्रो, प्रोटीन का एवरेज ज़्यादा होना चाहिए जिस नाश्ते को। ये एक ऐसा मेरे पास नाश्ता है जो बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही सिंपल तरीके से बन सकता है। वो हम आपको वीडियो के लास्ट में बताएंगे। जिन लोगों को मेरा वाला नाश्ता अगर चाहिए है तो मैं स्क्रीन पर नीचे अपना नंबर दूंगी, उस पर कॉल करें, कॉल करके मेरा नाश्ता ले सकते हैं, जिससे बहुत ही आसानी से आप सभी का वेट लॉस होगा। आपको वर्कआउट भी बहुत कम करना होगा, सिर्फ और सिर्फ बीस परसेंट वर्कआउट करना है और आपका वेट रिड्यूस होता चला जाएगा। दो सौ परसेंट मेक श्योर आप सबका वेट लॉस होगा अगर आप मेरा वाला न्यूट्रिशन नाश्ता लेंगे तो। तो मैं वो ही नाश्ता लेती हूँ, वो आपको वीडियो के एंड में मिलेगा। तो फ्रेंड, वो नाश्ते के बाद मैं करती हूँ ग्यारह बजे तक बिल्कुल भी कुछ भी नहीं लेती हूँ, सिर्फ और सिर्फ बीच बीच में एक गिलास पानी, नॉर्मल वाटर लीजिए आप, नॉर्मल नहीं ले सकते तो थोड़ा सा गुनगुना लीजिए, आप अपनी बॉडी के अकॉर्डिंग वाटर लेंगे तो होगा। तो फ्रेंड, उसके बाद हम ग्यारह बजे से कुछ सैलेड लेंगे, सैलेड लेंगे। उसके बाद सैलेड के बाद कुछ देर तक फिर कुछ नहीं लेंगे, कुछ नहीं लेंगे मतलब वाटर लेते रहेंगे, कंटिन्यू कंटिन्यू वाटर लेते रहेंगे। वीडियो के एंड में मैं बताऊंगी कि वाटर कितना लेना है आपको, कितना लेना है आपको। ऐसा नहीं है कि आप पूरे दिन वाटर पीते रहें पीते रहें मेरा वेट रिड्यूस हो जाएगा, ऐसा भी नहीं है। बहुत ज़्यादा भी नहीं पीना है, लिमिट ही रखनी है हर चीज़ की, अनलिमिटेड नहीं करना है कुछ भी। तो फ्रेंड उसके बाद आपको खाना लेना है प्रॉपर बेस पे। एक बजे आपको लंच करना है। क्या क्या लेना है उसमें कोशिश करनी है कि आप calories को कम रखें उसमें और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन रखें अपनी डाइट में। प्रोटीन का इंटेक बढ़ाना है वेट रिड्यूस के लिए। आपको भूखा बिल्कुल भी नहीं रहना है। आपको दही भी उसके साथ लेना है एक कटोरी, आपको दालें लेनी है, कुछ आप ऐसा लीजिए जिसमें fiber भी पर्याप्त मात्रा में हो और सैलेड भी लेना है उस खाना में। उसके बाद आप एक बजे खाना जब प्रॉपर ले लेंगे उसके बाद मैं भी चालीस मिनट तक कोई वाटर वगैरह नहीं लेना है। फिर आप एक वाटर लेंगे सिंपल या गुनगुना ले लेंगे। उसके बाद आप चार बजे जाकर के चार बजे आप ऐसा कुछ लेंगे, स्नैक लेंगे कुछ भी, जैसे कि अंकुरित दानों वाली जो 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 चीज़ें लेते हैं हम लोग, जैसे कि मूंग की दाल हो गई, गेहूं का थोड़ा सा अंकुरित हो गया, चने हो गए, आप उनको लीजिए। fiber intake उसमें भी काफ़ी हद तक अच्छा होना चाहिए। प्रोटीन को बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन शामिल करना है। आपको न्यूट्रिशन अगर बॉडी में पर्याप्त मिलेगा तो आपका वेट लॉस जल्दी से जल्दी होगा। तो फ्रेंड आपने वो वहाँ पे जाकर के या फिर कोई सा फल ले सकते हैं, कोई सा सैलेड ले सकते हैं। आपको चाय, नमकीन, बिस्किट बिल्कुल भी नहीं लेना है चार बजे। जो आप लोग हमेशा उसमें चार बजे आपको तड़प लगती है, एक भूख लगती है, हर किसी को लगती है, मुझे भी लगती थी, तो मैं भी यही करती थी कि चाय ली, नमकीन ली और खा पी के बस ठीक हो गए, या फिर बाहर से मोमोज ले लिया, टिक्की ले लिया, कुछ भी ले लिया, ऐसा कुछ ऐसा बिल्कुल भी नहीं लेना है। आपको फैट कम करने के लिए ट्रांस फैट कम लेना है। बाहर की चीज़ों में हमेशा ट्रांसफर हो, ट्रांस फैट होता है, टिक्की वगैरह होती हैं, उसमें जो ऑयली चीज़ें जो होती हैं उनमें ट्रांस फैट होता है, जिनको रीहीट करके बनाया जाता है, उनमें सब में ट्रांस फैट होता है। पैकेज फूड्स होते हैं उनमें भी ट्रांस फैट होता है। ट्रांस फैट हमारी बॉडी के लिए बहुत ही हानिकारक है। ट्रांस फैट वेट को गेन करता है, तो आप ट्रांस फैट को साइड करेंगे। उसके बाद आपको चार बजे जो हेल्दी नाश्ता लिया है उसमें आपको स्नैक के लिए आपको मैंने बताया जो जो लेना है वो ही ले सकते हैं। कुछ ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं। आप पानी में भिगो के बादाम रख सकते हैं। सुबह आप उठे, आपने पानी में भिगो के बादाम रखे, शाम को छील के बादाम ले लिए, अंजीर ले लिया थोड़ा सा, बहुत गर्म होता है थोड़ा कम लेना है, है ना, ऐसे कुछ ले सकते हैं ड्राई फ्रूट्स। उसके बाद आपको शाम का जो डिनर है ना, उसको बहुत जल्दी करना है। बहुत जल्दी मतलब सिक्स ओ क्लॉक से लेकर के सेवन या एट से पहले पहले कर लेना है। उसके बाद तीन से चार घंटे तक आपको नहीं सोना है। तीन घंटे तक आपको थोड़ा थोड़ा वर्कआउट करना है, जैसे कि वॉकिंग कर लो, थोड़ी सी चल फिर लो इधर से उधर, वो सब करना है। उसके बाद आप अगर शाम को गुनगुना पानी लेकर के एक गिलास सो सकते हैं, या फिर दालचीनी की पानी लकड़ी डाल करके एक उबाल करके एक गिलास पानी ले सकते हैं। दूध आपको नहीं लेना है। जिन लोगों को गैस रहती है वो दूध ना लें, जिसको जिन लोगों को fat loss करना है वो लोग दूध ना लें। आपको बस सिर्फ और सिर्फ लंच टाइम दही लेना है, वो दही शाम को भी नहीं लेना है। तो फ्रेंड, मैंने आप सभी को बताया था कि मैं वीडियो की लास्ट में एक अमेजिंग नाश्ता बताने वाली हूँ। तो मेरा वो नाश्ता है एक न्यूट्रिशन डाइट, जिसमें है प्रोटीन भर मात्रा भरपूर मात्रा में। आप सभी अगर उस न्यूट्रिशन के बारे में जानना चाहते हैं तो मेरी स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर कॉल करें मुझे और जल्दी से जल्दी वेट लॉस करने की जर्नी में एंट्री करें। तो फ्रेंड, आप सभी को कैसी लगी ये वीडियो? अगर आप सभी के लिए हेल्पफुल हुई है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं।